दोस्तों आज अपनी इस वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं जिस युनिवस्टीगे बारे में हालकि बहुत सारी उनिवस्टीज है रायपुर 36 गड़ के अंदर 36 गड़ में वैसे तो टोटल 15 उनिवस्टीज है जो प्राइविट उनिवस्टीज है उसके अलावा भी कुछ युनिवस्टीज है बट इन 15 युनिवस्टीज में से एक नाम जो सामने आता है ITM युनिवस्टी रायपूर का उसके बारे में students बड़े curious है और चाते हैं जानना युनिवस्टी के बारे में बहुत कुछ युनिवस्टी कब बनी युनिवस्टी के चांसलर सहाब कोन है युनिवस्टी कोन कोन से courses करवाती है मतलब किस तरह courses युनिवस्टी करवाती है क्या कोई extra ordinary ऐसा कोई course है जो युनिवस्टी करवाती है जो रायपूर में 36 गड़ में और दोसरी युनिवस्टी या नहीं करवाती है दोस्तो किसी भी युनिवस्टी में admission लेने से पहले युनिवस्टी की अच्छे से जाच पड़ताल कर ले युनिवस्टी के बारे में बहुत अच्छे से जान ले युनिवस्टी का past क्या था अभी युनिवस्टी कैसी है किस तरह चल रही है युनिवस्टी के पास approvals कौन से है युनिवर्सिटी की मानिताएं पूर्ण रूप से जाच लें और देख लें कहीं युनिवर्सिटी किसी bad activity में तो नहीं सब कुछ जाच परताल करने के बाद ही युनिवर्सिटी में आप admission लें तो कि हम आपको वही updates दे रहें हैं जो कि अभी फिल्हाल युनिवर्सिटी की डेटेल्स updates है अपने विवेक से काम लें और युनिवर्सिटी को ज़रूर विजट करें बिना विजट करें आप किसी भी इउनिवर्सिटी में ऐसे ही एड़मिशन ना लें साथ में यूनिवस्टी के पास क्या क्या approvals है यूनिवस्टी यूजीसी पर हम कैसे जाके चेक करें क्योंकि सभी यूनिवस्टी यूजीसी द्वारा रेगलरेट की जाती है ऐसे कई सारे सवाल आप लोगों के दिल में जिनके सवाल आपको आपको easily वेबसाइट को सर्च करने से या अधर स्टडी से आपको नहीं मिल पाते हैं या दूसरी वीडियो से आपको नहीं मिल पाते हैं पर अपने इस चैनल पर हम कोशिश करते हैं पूरी तरह से complete एक वीडियो बनाएं जिसकी पूरी information हम आपको दें ताकि एडमिशन लेने से पहले आपको युणिवस्टी के बारे में सभी जानकारिया हों ताकि एडमिशन लेने के बाद कोई किस तरह का पच्छतावा आपको करना ना पड़े ज़्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों ITM युणिवस्टी के बारे में राइपुर्म जो युणिवस्टी इस्तीत है दोस्तों हाला कि हमने और भी कई सारी युणिवस्टी इस पर अब तक वीडियो बनाई है जो युणिवस्टी चलती है 36 गढ में राइपूर में इतनी भी युणिवस्टी चलती है वीडियो लेकर आते हैं और कोशिश करते हैं ताकि आपके सब तरह के डाउट्स किलियर हो सकें इस उनिवस्टी के बार में थोड़ा बहुत आब गार जानना चाहते हैं तो पीवी रमना यूनिवर्सिटी के चांसलर साहब है तो वाइस चांसलर वो है itmuniversity.org यहां आपको सबी तरह की मदद मिलेंगी और साथ ही अगर कोई भी यूनिवर्सिटी आपको परिशान करती है कोई कॉलिज परिशान करता है तो भी आप इस association की मदद ले सकते हैं WhatsApp करें इस association को वो आप खुद आपको reply करेंगे और आपको सब details आपके number पर भेज दी जाएगी यूनिवर्सिटी यूजी सी पर कहा रहेंग करती है मतलब हम यूनिवर्सिटी को यूजी सी पर कैसे चेक करेंगे इसको चेक करने का तरीका बहुत आसान है बहुत बार मैंने अपनी वीडियो के मातिम से आपको बताया है पर क्योंकि आपको पता होना चाहिए अपने देश की सभी यूनिवर्सिटी रेगुलेट की जाती है यूजी सी के दुवारा और जो यूजी सी है ये रेगुलेट किया जाता है Department of Higher Education के दुवारा Government of India के दुवारा और यूजी सी पर जितनी भी यूनिवर्सिटीज के नाम है वो सभी यूनिवर्सिटीज माननिता प्राप्त है कैसे आप चेक करेंगे सबसे पहले आप टाइप कीज़े www.ugc.ac.in जैसे क्लिक करेंगे 36 गड़ पे आप जैसे क्लिक करते है टोटल जो यूनिवर्सिटीज प्राइविट यूनिवर्सिटीज 36 गड़ में टोटल 15 यूनिवर्सिटीज है और इन सभी 15 यूनिवर्सिटीज की डिटेल आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं आठवे नंबर आप देखिए ये ITM University के बारे में लिखा हुआ है ITM University के जो ओफिशल वेबसाइट www.itmuniversity.org जो UGC पर लिखी है उसी वेबसाइट को हमेशा ओरिजिनल माने और किसी भी दूसरी जो वेबसाइट सोती हैं उन पर पुरसाब बिल्कुल लागा University कब बनी है? University बनी है 2012 मतलब कि 3 February, 3rd of February 2012 में University बनी है और University के बारे में और डिटेल में जानने के लिए आप More Details को क्लिक करते हैं जैसे ही More Details पर आप क्लिक करेंगे University Contact Information ब डिटेल से लिए हैं हाला कि बहुत सारी University ऐसी भी है खुद 36 गड़ में University हैं जिनकी More Details में आपको डिटेल देखने को नहीं मिलेगे दोस्तों कर यह वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो अभी वीडियो को लाइक करें ताकि हमें और मोटिवेशन मिल सकें हमें प्रोसान मिलता है और अच्छे अच्छी वीडियो आपके लेकर आने के लिए और आप अगर पहली बार आए हमारे चैनल पर अभी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की एजुकेशनल वीडियो आप तक फोच सके सबसे पहले साथ में जो वाइस चैनल साहब है वो है प्रोफेसर डॉक्टर विकास सिंग हाला कि मैंने पहले भी आपको बताए विकास सिंग जिसके वाइस चैनल है और जो यूनिवर्स्टी के रिजिस्टर साहब है और नाम है डॉक्टर आर निसा मूर्थी यह डेटेल्स है कुछ यूनिवर्स्टी के साथ में रिजिस्टर साहब की यहाँ पे मेल आडिनली होई है वीसी साहब की डेटेल आली है फोन नमर मेल आडिनली दोनों अपडेट है कोई भी किस तरह प्रॉब्लम्स आपके साथ अगर है तो सीधा आप यूनिवर्स्टी के वाइस ट्रांसलर और रिजिस्टर साहब से भी कॉंटेट कर सकते हैं लगी हमने यूनिवर्स्टी को मेल किया है वटसेप भी किया है कि हमें 2022 या 2013 का प्रॉब्लम्स मिल जाए तो हम वो एक उस पर वीडियो लेकर आएं कि यूनिवर्स्टी के पास 2022 में कौन-कौन से कोर्सिस अभी थे और कौन-कौन से अप्रॉब्ल से और 23 में अभी उनिवस्टी कौन-कौन से Approval सको और कौन-कौन से Courses को Upgrade करने वाली है ताकि उसकी भी पूरी जानकारी आप तक हम पहुचा सके जैसे prospectus आएगा या जब भी हम उनिवस्टी को personally विजिट करेंगे उस विजिट के बाद और डिटेल में आपको बता पाएंगे ITM उनिवस्टी के बारे में फिरल बात कर लेते हैं उनके Courses की Courses उनिवस्टी कौन-कौन से चलाती है उनिवस्टी सभी तरह के Graduate, Post Graduate, Academic जो चलते हैं सभी Courses दूसरी उनिवस्टी में यहां पर भी चलते हैं क्योंकि उनिवस्टी जब बनती है सभी तरह के Certificate, Diploma, Undergraduate Courses, Post Graduate Courses और Research में Admissions लेने के लिए हमेशा से Ready होती है जैसे UGC के मानेता मिल गई तो उनिवस्टी इन सभी Courses में Admissions ले भी सकती है उसे कोई किस तरह की Boundation नहीं होती है अब इस उनिवस्टी के पास जो Courses चलाने के लिए हैं अगर आप देखोगे Undergraduate में तो उनिवस्टी ने कुछ Courses को Mention किया है जैसे कि BB आप कर सकते हो यहां से उनिवस्टी के पास से अच्छा कोर्स बोलूगा मैं इसको B.Sc. Medical Lab Technology B.M.L.T. D.M.L.T. Common Course होता है साथ में है B.Sc. Biochemistry यह भी एक जर्नल एक नॉर्मल कोर्स है साथ में B.Sc. Microbiology या फिर B.Tech Computer Sciences BCA, B.Com दोस्तों यहां पर एक कोर्स आता है B.B.A. L.L.B. और B.A. L.L.B. मैं बता हूँ L.L.B. करने के लिए सिर्फ एक एक अपरोवल चाहिए BCA का Bar Council of India अगर आपके पास वो अपरोवल है तो युनिवस्टी उस कोर्स को चला सकती है साथ में B. Architecture भी है युनिवस्टी के पास ऐसे कुछ खार्स कोर्स दोस्तों युनिवस्टी के पास है नहीं जिन कोर्स के लिए मैं आपको बोलो कि युनिवस्टी बहुत ज़ादा अच्छी या फिर युनिवस्टी के पास हर तरह के अपरोवल से ऐसे कुछ कोर्स मुझी देखने में युनिवस्टी की वेबसाइट पर नजर आए नहीं नॉर्मल से जो कोर्सिस हैं जैसे School of Engineering and Research मतलब की युनिवस्टी Engineering, Diploma करवाती है, B.T.E.C. करवाती है, M.T.E.C. करवाती है खास कुछ ऐसे कुछ कोर्सिस नहीं है सभी युनिवस्टीस करवाती है School of Commerce, Management and Research मतलब नॉर्मल कोर्सिस आप B.B.A., M.B.A., B.Com., M.Com ये सब कोर्सिस कर सकते हो School of Law, L.L.B., BCI का प्रूवल चाहिए जब जब समयने आपको बताया साथ में School of Life and Allied Science मतलब इसके जो कोर्सिस होते हैं नॉर्मली जैसे की B.O.P.T.M.E.T.R. होता है B.S.C., Chemistry होता है, Microbiology होता है, Biochemistry होता है ये सब कोर्सिस आप उनॉर्सिस से कर सकते हैं School of Information Technology, PGDCA ये नॉर्मल कोर्सिस जो कोई ऐसा कोई कोर्स नहीं जिसके बारे मैं आपको बोलू कि है उनॉर्सिस चल रही है काफी टाइम से और युनिवस्टी के पास बहुत सारे ऐसे-अप्रूवल्स आ गए है कि युनिवस्टी में आपको बिल्कुल इसके लावा कहीं जाना ही नहीं चाहिए 2012 से युनिवस्टी चल रही है दोस्तों लगवक 11 साल युनिवस्टी को हो चुक है अभी तक NAC नहीं है NAC की अपडेट युनिवस्टी के वैबसाइट पर कहीं पर है नहीं हाला कि जितने भी युनिवस्टी के पास NAC होता है वो फ्रंट पे ही डाल देते हैं कि NAC accreditation है नजर नहीं आया हो सकता है इनके पास अप्रूवल हो पर यहाँ अपडेट नहीं है क्यों अपडेट नहीं है वो तो अलग चीज है साथ में हम लोग बात करें युनिवस्टी के पास affiliations कौन-कौन से है तो affiliation के लिए भी युनिवस्टी के वैबसाइट पर अलग से कोई ऐसा को tab या column बना नहीं है जासे मैं देख के बता सकूँ कि युनिवस्टी के पास यह यह सभी approvals है और ITM युनिवस्टी में इसलिए आपको admission लेना चाहिए दोस्तों आप किसी भी युनिवस्टी के कोई भी documents verify करवाना चाहते हैं verification के काफी सारे process होते हैं पर जैसा मैं हमेशा अपनी वीडियो के माध्यम से बोलता हूँ कि RTI एक बहुत अच्छा option होता है government process के थुर आपके documents verify हो जाते हैं फिर भी आप चाहे तो सिधा युनिवस्टी से verify करवा सकते हैं universities अपनी website पर detail डालके रखती हैं या फिर RTI लगवाएं इसमें हम आपकी मदद कर सकते हैं और अगर कोई भी documents किसी भी उनिवस्टी से आपने लिए हैं अब further documents आप निकालना चाहते हैं migration, degree, LOR, transcript कुछ भी निकालना चाहते हैं और आप युनिवस्टी से बहुत दूर हैं आप helping hand चाहते हैं तो हो सकता है इसमें भी हम आपकी कोई मदद कर सकें कोई भी documents जो आपके युनिवस्टी में भी pending हैं और दोस्तों कोई भी आप मदद चाहते हैं West Process में या फिर डिगरी को verify करवाने के लिए आप हमसे भी contact कर सकते हैं पर आप अगर approval की बात करें तो कुछ approval जैसे युनिवस्टी बोलती है UGC मतलब युनिवस्टी grants commission जो मैंने आपको बताया 36 प्राइवेट युनिवस्टी regulatory commission मतलब युनिवस्टी जब बनेगी तो स्टेट से तो approval लेती है वो युनिवस्टी के पास है BCI का approval है COA Council of Architecture का युनिवस्टी के पास approval है साथ में ही छोटी मोटी चीज़े जो Association of Indian Universities member है उसके World Council of Optometry इसका भी युनिवस्टी ने अपना membership लिया हुआ है खास दोस्तों कुछ approval नहीं है इसके लिए मैं बोलू युनिवस्टी में आपको admission लेना ही चाहिए पर हाँ मैं आपको ये जुरू बोलूँगा कि जब भी आप किसी भी युनिवस्टी में admission लेते हैं युनिवस्टी आप जाएं विजिट करें युनिवस्टी के faculty members से मिलें होस्टल देखें युनिवस्टी का जब तक पूरी तरह से ही आप संतुष्ट ना हो जाएं यहां जो इसके आसपास की युनिवस्टी हैं उनसे ये युनिवस्टी थोड़ी सी उपर है तब तक आप admission ना लें हो सकता है इसके आसपास ही आपको और अच्छी कोई युनिवस्टी मिल जाए जिसकी fees कम हो, campus अच्छा हो, उसका hostel अच्छा हो, अच्छी education दी जा रही हो क्योंकि सिर्फ education नहीं, quality education आपको मिलनी चाहिए जैसा मैं हर वीडियो के माधियम से बताता हूँ, दोस्तों जब भी उनिवस्टी विजिट करेंगे तब ही ओर detail में आपको बता पाएंगे उनिवस्टी में क्या-क्या अच्छाईया है और क्या-क्या चीज़े जो भी तक हमने युनिवस्टी के बारे में आपको नहीं बताई जब भी prospectus युनिवस्टी का आएगा तब भी आपको prospectus के माधियम से एक वीडियो लेकर आएंगे और तब आपको बताबाएंगे कोन-कोन से नहीं ने कोर्सिज युनिवस्टी आड़ कर रही है बट फिलहाल जितने कोर्सिज मैंने आपको बताई जो अप्रूवल्स बताई हैं कर दो कर दो कर दो